वेलकम दोस्तों, I welcome you all to my channel easeitclasses। आज की क्लास में हम ट्रायंगल्स चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं NCERT class, NCERT book से ऑफ class 10th। और ये चैप्टर, अ, बहुत सारे बच्चों हमसे बोल रहे हैं कि आप इसको ज़रूर पढ़ा दीजिए, कई बच्चों को ये डिफ़िकल्ट भी लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम ये क्लास, बोर्ड एग्जाम भी आने वाले हैं पास में, तो चलिए शुरू करते हैं ट्रायंगल्स चैप्टर। बच्चों ये चैप्टर पढ़ने के लिए हम थोड़ा सा अलग सा अप्रोच अपनाते हैं। सबसे पहले हम क्या करते हैं, मैं आपको पिछले 10 साल के पेपर्स का एनालिसिस करके दिखाता हूँ। पिछले 10 साल में बोर्ड एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं इस चैप्टर से, ताकि हमें ये पता चले कि हमें अपनी प्रिपरेशन इस चैप्टर को क-, अ, करने के लिए किन एरियाज़ पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, किस एरियाज़ पे हम थोड़ा सा कम भी करें तब भी चलेगा, बट कौन से ऐसे एरियाज़ हैं जो कि बार बार, मतलब ऐसे समझो कि अगर 10 साल में पेपर्स अगर आ रहे हैं तो 7 बार उनमें से एक ही टॉपिक से बार बार सवाल उठ के आ रहा है, ठीक है। तो ऐसा कौन सा टॉपिक है, चाहे आप एडवांस लेवल का maths का पेपर दोगे, चाहे बेसिक लेवल का maths का पेपर दोगे, तो वो टॉपिक तो बहुत ही कंपलसरी है, ठीक है। बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम उसको कहते हैं, आप सब जानते होंगे, ठीक है। तो वो बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम है, तो उसको किस तरह से डील करेंगे। फिर पाइथागोरस एक थ्योरम है, उसको कैसे डील करेंगे। तो इस चैप्टर से किस किस टॉपिक से ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस आए हैं बोर्ड एग्जाम में, बहुत फेमस कौन कौन से टॉपिक्स हैं, पहले उनको देखते हैं, एनालिसिस करते हैं, मैं क्वेश्चंस आपके सामने दिखाता हूँ और उसके बाद ये चैप्टर हम शुरू करते हैं, ठीक है। तो इस टाइम पर मैं आपको एक सजेशन और भी बोलना चाहूँगा। अगर इस टाइम पर जब आपका बोर्ड एग्जाम अब स्टार्ट होने वाला है और अब अगर कोई ऐसा टॉपिक है जो आपको लगता है कि ये बहुत, मतलब ये नहीं आता मुझे, लेकिन इसको मुझे कंप्लीट करना है, तो किस तरह से किया जाए, तो बेस्ट स्ट्रेटजी इस टाइम पे यही रहेगी बच्चों कि आप प्रीवियस ईयर पेपर्स में से उस चैप्टर को कंप्लीट करो, ठीक है। प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस करो, देखो पिछले 10 साल के कम से कम पेपर्स देखो और ये देखो कि उस चैप्टर से कौन-कौन से टॉपिक्स ऐसे हैं जो कि फेमस हैं, ठीक है, बार-बार आ रहे हैं, उन टॉपिक्स को ज़रूर से ज़रूर कंप्लीट कर लो, ठीक है। तो इस टाइम पर अगर कोई ऐसा चैप्टर है अभी भी आपके पास जो कि अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है आपका, तो आप प्रीवियस ईयर पेपर्स से हेल्प लेकर के उसको ज़रूर से ज़रूर कंप्लीट करो, ठीक है। तो चलिए ट्रायंगल्स चैप्टर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले 2020, ठीक है, जो पिछले साल के बोर्ड एग्जाम में जो बच्चों ने पेपर दिया उसमें ट्रायंगल चैप्टर से क्या-क्या क्वेश्चन है। तो देखो ये पहला क्वेश्चन आया, question number 2, uh, in two, uh, 2020 board exam. In figure ABC is an isosceles triangle right angled at C, therefore, ठीक है, आप फिगर देख रहे हो ABC एक राइट एंगल ट्रायंगल है और 90 डिग्री है एट एंगल C। तो बोल रहे हैं इन चार ऑप्शंस में से कौन सा ऑप्शन सही है, यहाँ पर AC और BC इक्वल है, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन बाद में करेंगे, जिनको आता है आप ओरली देख सकते हो, हो जाएगा। बाकी बच्चे इसको बाद में हम करेंगे इस क्वेश्चन को। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 2 जो कि 2020, अ, पेपर में ही आया था। Second question, in the figure Uh, five, in the figure 5, DE is parallel to AC and DF is parallel to AE. Prove that BF upon FE is equal to BE upon EC. Easy question है ये भी, ठीक है। बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम का ही इस्तेमाल करना है और ये क्वेश्चन बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम से होगा, ठीक है। 2 नंबर का सवाल 2020 के पेपर में, maths के पेपर में आया है। नेक्स्ट एक सवाल और पूछा गया इन, अ, 2020 के, अ, पेपर में, prove that the ratio of area of two similar triangle is equal to the square of the ratio of the corresponding sides, ठीक है। तो आप देख रहे हो कि तीन चीज़ें, पहला बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, दूसरा पाइथागोरस थ्योरम बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, और उसके अलावा कुछ दो तीन थ्योरम्स हैं जो बीच में आते हैं, ठीक है। तो वो थ्योरम्स भी हम देखेंगे, उनका application. But basic proportionality theorem, converse of basic proportionality theorem, Pythagoras theorem, इनका डेरिवेशन भी आता है, ठीक है। हूबहू डेरिवेशन आता है और आपको पूरा इसका डेरिवेशन याद कर, करना है। किस तरह से याद करना है, आप उसके डेरिवेशन को अपनी कॉपी में लिखोगे, किस तरह से स्टेटमेंट क्या होता है, फिर गिवन क्या होता है, ठीक है, टू फाइंड हमें प्रूफ क्या करना है, डायग्राम उसका कैसा है, फिर उसका प्रूफ और लास्ट में कंक्लूजन, ठीक है। इन चार पांच हेडिंग्स के अंडर में आपको उसको एज योर क्वेश्चन आंसर, जैसे आपका मान लो कि सोशल स्टडीज या साइंस का कोई पेपर हो, आपको उस तरीके से इन कुछ थ्योरम्स को याद रखना है, ठीक है। तो चलते हैं नेक्स्ट, अब हम बढ़ते हैं उससे पीछे वाले सालों में जो, अ, हमसे, हमसे क्वेश्चंस पूछे गए। अब मैं आपको दिखाता हूँ कि उससे पीछे वाले सालों में कहाँ-कहाँ Triangle चैप्टर से क्या-क्या क्वेश्चन पूछे गए, ठीक है। 2019 में एक सवाल पूछा गया, in the figure DE, in figure 2, DE is parallel to BC, find the length of side AD given that AE is equal to 1.8 centimeter, BD is equal to 7.2, CE is equal to 5.4 और आपको पूछा है AD की साइड। बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम का ये आंसर है, ठीक है। बहुत ही इजी सवाल है, जब आप बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम पढ़ लोगे तब आपको, अ, ये आंसर इजीली लग आ जाएगा, ठीक है। तो आप देख रहे हो, इसके अलावा एक सवाल और मैं आपको दिखाता हूँ, ये भी 2019 में पूछा गया एक सवाल है, ठीक है। Two right triangles ABC and DBC are drawn on the same hypotenuse BC and on the same side of BC. If AC and BD intersect at P, prove that AP into PC is equal to BP into DP. और एक और क्वेश्चन है, diagonals of a trapezium PQRS intersect each other at the point O. PQ is parallel to RS and PQ is equal to 3RS. Find the ratio of areas of triangle POQ and ROS. ठीक है, तो इस तरह से और भी बहुत सारे सवाल हैं जो कि मैंने कलेक्ट किए हैं।
फ्रॉम प्रीवियस ईयर पेपर्स, ठीक है। इनको हम जैसे जैसे पढ़ेंगे तो करेंगे। खैर, मेरा इन सवालों को आपको बताने का बस मेन एम यही था कि इस चैप्टर में एक तो बेसिक बातें पहले आपको कंसेप्ट समझने हैं, फिर उसके बाद कुछ थ्योरम्स हैं, बहुत सारी थ्योरम्स हैं, आपको सारी थ्योरम्स को उतना टाइम नहीं देना है। उनमें से कुछ चुनिंदा ऐसी थ्योरम्स हैं जिन पे बार बार, मतलब 10 में से 7 बार वो बेसिक प्रोपोर्शनलिटी थ्योरम पे सवाल दे रहे हैं, ठीक है। और बाकी अगर देखो बाकी बारों में तो वहाँ पर भी पाइथागोरस थ्योरम बहुत फेमस है, ठीक है। तो इन दो प्रोपोर्शन, इन दो थ्योरम्स को आपको एकदम ढंग से तैयार करना है, इनके प्रैक्टिस करने हैं क्वेश्चंस अच्छे से, ठीक है, और फिर ही अपने एग्जाम में जाना है, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम ये चैप्टर, ठीक है। ट्रायंगल्स, कुछ बेसिक बातें जानते हैं इस इस चैप्टर के अंदर में, ठीक है, और फिर हम आगे बढ़ेंगे, हम अपने थ्योरम्स पर आएंगे, ठीक है। तो चलते हैं ट्रायंगल्स। ट्रायंगल्स चैप्टर में आपके class 10th में अगर आप हो NCERT पढ़ रहे हो तो मतलब आप class 10th में हो, यूपी बोर्ड चाहे CBSE बोर्ड, ठीक है। तो 10th में जो ट्रायंगल का चैप्टर है वो बेसिकली similarity ऑफ ट्रायंगल की प्रॉपर्टी पे बेस्ड है, ठीक है। तो मैं शुरुआत यहीं से करता हूँ, congruency versus similarity. Congruency versus similarity, ये पहला कंसेप्ट है जो आपको सीखना है इस चैप्टर में, ठीक है। कॉन्ग्रुएंसी आप पिछले क्लास में भी पढ़े होंगे, ठीक है। कॉन्ग्रुएंसी का क्या मतलब होता है, कब आप बोलते हो कि दो फिगर्स अगर आपको दे रखी हैं तो वो कॉन्ग्रुएंट टू ईच अदर होंगी, ठीक है। देखो बच्चों, कॉन्ग्रुएंट का मतलब होता है एकदम मिरर इमेज, ठीक है, एकदम मिरर इमेज। कहने का मतलब फॉर एग्जांपल ये मार्कर है, ठीक है, ये ब्लू मार्कर है, यहाँ आप देख रहे हो। मान लीजिए मैंने ये ब्लू मार्कर यहाँ पे रखा, ठीक है, और मेरे पास एक ऐसी शक्ति है, मान लीजिए कि मैंने इस ब्लू मार्कर का ऐसे मैंने हाथ इधर किया और इस ब्लू मार्कर में से एक और मार्कर निकल के यहाँ आ गया, मतलब अब यहाँ पर दो मार्कर हैं और दोनों एकदम एक दूसरे के मिरर इमेज है, समझ रहे हो ना। इसी कंपनी का, इसी सेलो कंपनी का मैं दो मार्कर उठा लूँ, दो ब्लू मार्कर इसी सेलो कंपनी का, इसी मॉडल का उठा लूँ, ठीक है, तो they would be congruent to each other. Congruent मतलब दिखने में, शेप में, साइज में, कलर में, नेचर में, हर एक चीज में they are just the mirror image of each other, ठीक है, एकदम हूबहू। अगर इसकी जगह पर मैंने इसको यहाँ रखा और इसको यहाँ रखा तो बता नहीं सकोगे कि मैंने इनको अदला बदली की है कि नहीं करी, ठीक है। तो कॉन्ग्रेंट का मतलब क्या होता है, एकदम सेम हर पैरामीटर से, ठीक है, एकदम सेम हर पैरामीटर से, ठीक, उसको कॉन्ग्रेंट बोलते हैं। कॉन्ग्रेंट फिगर्स को अगर आप एक के ऊपर एक ओवरलैप करोगे तो they would completely overlap on each other, ठीक है, कौन आगे कौन पीछे आपको पता नहीं चलेगा, they would completely overlap on each other, ठीक है, सेम एंगल्स सेम साइड्स, तो ऐसे फिगर्स को बोला जाता है कॉन्ग्रेंट फिगर्स, ठीक है। तो कॉन्ग्रेंट क्या होता है अब आप समझ गए होंगे, मैं ये उम्मीद करता हूँ, ठीक है। कॉन्ग्रेंट मतलब होता है एकदम सेम, मतलब वही, ठीक है, उसकी फोटोकॉपी, ठीक है। और मैं कैसे शब्द को बोलूं और क्या शब्द, ठीक है, अब आप समझ गए होंगे कॉन्ग्रेंट का क्या मतलब होता है। बढ़ते हैं अब हम similarity में। Congruency के बहुत सारी टाइप्स की होती हैं, आपने Triangles में पढ़ा होगा कि साइड एंगल साइड, ठीक है, साइड साइड साइड, ठीक है, तो उसके बाद एंगल साइड एंगल, ठीक है, तो इसी तरह से आपने सिमिलैरिटीज़ की प्रॉपर्टीज़ पढ़ी होंगी, ठीक है, कितने कितने टाइप की सिमिलैरिटीज़ होती हैं, ठीक है। मेरा एक सवाल है आपसे, before we enter into similarity I have a question for you. आप मेरे को ये बताओ कि एंगल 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 जो ये ए ए ए की होती है, ए ए ए, ठीक है, angle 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 मतलब दो Triangle हैं, अगर उनके तीनों एंगल सेम है, ठीक है, तो क्या वो सिमिलर होंगे या वो कॉन्ग्रेंट होंगे, ठीक है। आप जल्दी से अपने दिमाग में सोचो क्या होगा, ठीक है। तो चलिए पहले मैं congruency की कुछ प्रॉपर्टीज़ बताता हूँ। Congruency में होता है S A S, side angle side, side side side, ठीक है, एंगल साइड एंगल, ठीक है ना, उसके बाद एस एस ए, ठीक है ना, और एक आर एच एस congruency भी होती है, ठीक है। आर एच एस congruency मतलब अगर एक 90 डिग्री है, दो Triangles हैं, उनका एक एंगल 90 डिग्री है और बाकी दो साइड्स इक्वल हैं, बाकी दो में से कोई भी साइड्स इक्वल हैं, तो आप बोलोगे कि वो कॉन्ग्रेंट होता है, ठीक है। वैसे ये एंगल साइड एंगल साइड का ही एक रूप होता है right angle right hand side वाला रूल, ठीक है। तो ये congruency वाली चीज़ आप पढ़ चुके हो पिछले क्लासेस में, जो कि इस क्लास में नहीं है, ठीक है, ये बस आपकी नॉलेज के लिए थी। मेन चीज़ आती है हमारी similarity में, तो चलते हैं अब हम similarity में। देखो similarity में <clears throat> कैसे करते हैं, मान लो आपके, आपने एक छोटी बच्ची को देखा, ठीक है, और आपने बोला कि ये बच्ची तो एकदम अपनी मम्मी के जैसे दिखती है, ठीक है, आपने ऐसा बहुत बार सुना होगा कि ये छोटी बच्ची तो एकदम अपनी मम्मी के जैसे दिखती है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या वो दोनों, ठीक है, वो बच्ची और उसकी मम्मी, क्या वो कॉन्ग्रेंट है एक दूसरे के, क्या वो साइज में एक दूसरे के बराबर है? नहीं, वो छोटी बच्ची छोटी सी है और मम्मी बड़ी है, ठीक है, साइज में डिफरेंस है, but then also they look same, ठीक है, एक जैसी दिखती है बट एक ही नहीं है, they are not photocopy of each other but they look similar to each other, एक के जैसे, एक दूसरे की तरह दिखती हैं, ठीक है। तो सिमिलर का मतलब ये होता है कि मान लीजिए दो बॉडीज हैं, ठीक है, उनके साइज में बहुत फ़र्क है, उनके साइज में फ़र्क है, बट अगर साइज का मैटर हटा दिया जाए तो एक ऐसा लगता है जैसे बड़े का छोटा रूप हो या छोटे का बड़ा रूप दूसरी बॉडी हो, ठीक है। तब ऐसी फिगर्स को हम बोलते हैं they are similar to each other. For example, अगर आपने दो स्क्वायर्स बनाए, मान लीजिए एक स्क्वायर बनाया, ठीक है, और एक छोटा स्क्वायर और बनाया, ठीक है, <coughs> अब अगर आप इन दो स्क्वायर्स को देखते हो तो इनकी साइड्स आपस में बराबर नहीं है, ठीक है, इसकी साइड छोटी है, इसकी साइड बड़ा, बड़ी है, but they are similar figure, वो एक जैसा दिखती हैं, एक जैसी दिखती हैं ये दोनों फिगर्स, इसलिए these two figures are similar, ठीक है। और कॉन्ग्रेंट कब होती, अगर आप दो स्क्वायर्स बनाओ एंड दोनों की साइड लेंथ 4 सेंटीमीटर रखो, ठीक है, एक square with side 4, another square with side 4, they both figures are both congruent and similar, ठीक है, वो दोनों फिगर कॉन्ग्रेंट भी होंगी, सिमिलर भी होंगी, ठीक है, क्योंकि वो ओवरलैप भी कर रही हैं और एक जैसा दिख भी रही हैं, ठीक है, तो तब आप बोलोगे कि they are congruent, ठीक है। एंड जब वो एकदम ओवरलैप ना करें, ठीक है, एकदम मिरर इमेज ना हो एक दूसरे की, बट छोटा रूप या बड़ा रूप हो ऑफ वन बॉडी, ठीक है, तब आप बोलोगे they are similar to each other, ठीक। उसी तरह अगर आप दो सर्कल्स ड्रॉ करो, they are similar to each other, but अगर आप दो circle of equal radius draw करो, they are congruent to each other. Done. ध्यान से सुनना, two, any two circles, any two circles are similar to each other, ठीक है, but if you draw two circles of the same radius they will become congruent of each other, ठीक। उसी तरह any two equilateral triangles, equilateral triangle वो Triangle होते हैं जिनके तीनों साइड्स Triangle है, तो तीनों साइड्स जिनके बराबर होते हैं, ठीक है, उनको इक्विलेटरल Triangle बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने एक Triangle बनाया 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, ये एक इक्विलेटरल Triangle है। और इक्विलेटरल Triangle की एक खासियत होती है, इसका जो एंगल होता है, आप कोई भी, अ, वर्टेक्स, इनको वर्टेक्स बोलते हैं, वर्टेक्स का मतलब होता है कोना, ठीक है, एंड एजेस होती हैं ये edges, E D G E S, edges या फिर साइड्स आप इनको बोल सकते हो, ठीक है, इनको साइड्स एजेस बोलते हो, एंड these are कोना या वर्टेक्स, ठीक है। और वर्टेक्स पे जो एंगल बनाता है इक्विलेटरल Triangle वो 60 डिग्री होता है और ये सभी वर्टिसेस पे बनाता है। ये खासियत सिर्फ और सिर्फ इक्विलेटरल Triangle में होती है। तीनों एंगल 60 डिग्री अगर हैं तो वो इक्विलेटरल Triangle बनेगा ही बनेगा, ठीक है। तो मैं बोल रहा हूँ कि any two equilateral triangles, any two equilateral triangles are always congruent to each other. मान लीजिए 1 सेंटीमीटर, 1 सेंटीमीटर एंड 1 सेंटीमीटर का आपने एक Triangle बनाया इक्विलेटरल और एक Triangle आपने बनाया 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर, 2 सेंटीमीटर का, तो वो दोनों Triangles आपस में हमेशा सिमिलर होंगे, ठीक है। But two equilateral triangles of same side length would be congruent to each other. Done. तो ये चीज़ें थी similarity की और ये चीज़ें थी congruency की। Congruency में क्या होता है, जो दो बॉडीज होती हैं वो बॉडीज आपकी स्ट्रेट लाइंस भी हो सकती हैं। जैसे मान लीजिए 2 सेंटीमीटर की एक लाइन एंड 2 सेंटीमीटर की एक दूसरी स्ट्रेट लाइन, ठीक है, वो दोनों एक दूसरे की कॉन्ग्रेंट होंगी अगर मैंने लेंथ इक्वल रखी तो, because they can overlap each other. Done.
But if I draw any two lines, any two straight lines are always similar to each other, ठीक। Any two straight lines of same length are congruent to each other, done. तो congruency में जब आप फिगर्स की बात करते हो दुनिया में, तो फिगर्स में वन डायमेंशनल बॉडीज या वन डायमेंशनल फिगर्स जैसे straight line, two dimensional figures, two dimensional मतलब जिसमें एरिया होता है, ठीक है, जैसे स्क्वायर, रेक्टेंगल, Triangle, ठीक है, पैरेललोग्राम, ये सारी चीज़ें, रोम्बस, ये टू डायमेंशनल बॉडीज में आ जाती हैं। एंड थ्री डायमेंशनल बॉडीज क्या होती हैं, आपका क्यूबॉइड, क्यूब, ठीक है, कोन, सिलेंडर, ठीक है, थ्री डी बॉडीज हो जाती हैं, ठीक है, वॉल्यूम होता है, ठीक है। तो कोई भी बॉडीज, ठीक है, कॉन्ग्रेंट होंगी जब वो एकदम मिरर इमेज होंगी ऑफ ईच अदर, ठीक है, एकदम मिरर इमेज, रिप्लेस इजीली कर सकते हो, आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने रिप्लेस किया है, तो वो कॉन्ग्रेंट होती हैं, ठीक है। सिमिलर फिगर्स कब होती हैं, जब उनका साइज में फ़र्क हो सकता है बट शेप में कोई फ़र्क नहीं होता, ठीक है, मतलब सारे एंगल्स उनके एकदम सेम होने चाहिए but they size they may be scale down और स्केल अप, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर ये पेन है, मैंने इसी पेन को सपोज कर लीजिए मेरे पास एक ऐसा जादू है, मैंने इस पर जादू किया और यही पेन का एक बड़ा सा रूप आ गया मेरे सामने, ठीक है, यही पेन इनलार्ज हो गई, हनुमान जी, ठीक है, वो अपना साइज छोटे से बड़ा कर सकते थे, तो दे एक बड़ा साइज एक छोटा size, they are similar to each other, ठीक है ना, बट नॉट कॉन्ग्रेंट। कॉन्ग्रेंट मतलब एकदम मिरर इमेज, ठीक है। तो अब आप इस चीज़ को अच्छे से समझ गए होगे, ये मेरे को पक्का पता चल रहा है, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट मैं लिख रहा हूँ, ये स्टेटमेंट आप याद रखना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। All congruent figures or bodies are similar to each other, but all similar bodies or figures may not be congruent. ठीक है, ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। सारी कॉन्ग्रेंट फिगर्स, जितनी कॉन्ग्रेंट फिगर्स होंगी वो सब की सब एक दूसरे के सिमिलर तो होंगी ही होंगी, ठीक है, वो एक दूसरे के एक जैसी दिखती तो होंगी ही होंगी, ठीक है, एंड कॉन्ग्रेंट होंगी तो वो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप भी कर सकती हैं, ठीक है, एकदम आपको पता नहीं चलेगा कौन आगे है कौन पीछे है, ठीक है। तो कॉन्ग्रेंट फिगर्स सारी की सारी सिमिलर होंगी, बट ये ज़रूरी नहीं है कि सारी सिमिलर फिगर्स कॉन्ग्रेंट भी हों, ठीक है। सिमिलर फिगर्स कॉन्ग्रेंट हो ऐसा कंपलसरी नहीं है, बट कॉन्ग्रेंट फिगर्स सिमिलर होंगी ही होंगी, this is a compulsion, done. तो ये बात को आप याद रखना, ये बात स्टेटमेंट अब आप रिलेट कर सकते हो, धीरे धीरे समझ लो, बट समझ लो, दिस इज अ फैक्ट। आप जब इसको समझ गए हो तब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अगर आपको हमारे लेक्चर में कोई भी चीज़ ऐसी है जो कि नहीं समझ में आ रही तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो, हम उसको ज़रूर से ज़रूर रिप्लाई करेंगे, चाहे comment box में चाहे अगले वीडियो में, ठीक है। तो अब कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो रिवाइज करने वाले पॉइंट्स हैं, जो मैंने पढ़ाया उसी का रिवीजन एक बार कर लो, उसके बाद फिर हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं, ठीक है। तो any two line segments are always similar, वो हमेशा सिमिलर होंगी, ठीक है, but they need not be congruent, लेकिन वो ज़रूरी नहीं है कि कॉन्ग्रेंट होंगी। फॉर एग्जाम्पल आपने पाँच सेंटीमीटर की एक लाइन बनाई एंड वन सेंटीमीटर की एक लाइन बनाई, वो दोनों के दोनों सिमिलर होंगी क्योंकि वो एक जैसी दिख रही हैं, ठीक है, but they may not be congruent, मतलब ज़रूरी नहीं है कि कोई भी दो लाइन कॉन्ग्रेंट हो ही जाएंगी, ठीक है। कॉन्ग्रेंट तब होंगी जब उनका डायमेंशन सेम होगा या उनकी लेंथ सेम होगी, ठीक है। They are congruent if their lengths are equal, वो कॉन्ग्रेंट होंगी जब उनकी लेंथ इक्वल होगी, ठीक है। एनी टू सर्कल्स, ये मैंने सर्कल्स लिखा है, any two circles are similar always, दो सर्कल हमेशा सिमिलर होंगे क्योंकि वो हमेशा सर्कल जैसे दिखेंगे, ठीक है। पहला सर्कल भी सर्कल जैसा दिखेगा, दूसरा सर्कल भी पहले वाले सर्कल की तरह ही दिखेगा, सिमिलर दिखेंगे बट एकदम ओवरलैप कर जाएंगे ये ज़रूरी नहीं है। तो दो सर्कल सिमिलर होंगे हमेशा बट कॉन्ग्रेंट तभी होंगे जब, कंप्लीट मी, मेरे को कंप्लीट करो, दो सर्कल कॉन्ग्रेंट तब होंगे जब उनका रेडियस भी सेम हो जाएगा। Done. Any two squares are similar always, दो स्क्वायर हमेशा सिमिलर होंगे क्योंकि एक जैसा दिखेंगे दोनों, बट कॉन्ग्रेंट तब होंगे जब वो एक दूसरे को ओवरलैप कर लेंगे फुल्ली, ठीक है। Any two equilateral triangles are similar, कोई भी दो इक्विलेटरल Triangles हमेशा सेम होंगे, सिमिलर होंगे, ठीक है, बट अगर वो दो equilateral triangles of same dimension है, सेम लेंथ, तो वो कॉन्ग्रेंट तब होंगे, ठीक है, तब वो कॉन्ग्रेंट हो जाएंगे। और कॉन्ग्रेंट अगर कोई बोल रहा है तो इसका मतलब वो सिमिलर तो ऑटोमेटिकली हो ही गए। डन। चलो एक सवाल मेरा है, एक सवाल मेरी तरफ से आपके लिए है। अगर मैं कोई भी दो Triangle बनाऊं, मैंने नहीं बोला कि इक्विलेटरल या आइसोसेलीस या स्केलिन या कोई भी पर्टिकुलर राइट एंगल, मैंने कुछ नहीं बोला, ठीक। मैं आपको बोल रहा हूँ कि मैंने दो Triangle बना दिए हैं बस। मैंने बोला पहला figure A B C is a triangle, दूसरा figure X Y Z is a triangle, ठीक है। तो <coughs> figure A B C and figure X Y Z are similar to each other, are always congruent to each other, they may be similar और they may not be similar, या नन ऑफ द अबव, ठीक है। तो फिर से सवाल देख लो और मेरे को कमेंट पे ज़रूर कमेंट करो, ठीक है। मैंने दो Triangles बनाए, कैसे मुझे नहीं पता कैसे, ठीक है, कैसे भी मैंने दो Triangles बना दिए, बट दोनों Triangle हैं, ये मैं बोल रहा हूँ कि बोथ आर Triangles, ठीक है। जैसे मैंने सर्कल पढ़ाया तो मैंने बोला अगर सर्कल है तो वो तो सिमिलर होगा ही होगा, डन। अगर स्क्वायर है दो फिगर्स तो वो तो सिमिलर होंगे ही होंगे, डन।
ठीक है, उसमें कोई आपको if and but देखने की ज़रूरत नहीं है कि वो उनका साइज, मतलब उनका सर्कल है तो रेडियस और स्क्वायर है तो साइड्स अगर बराबर हैं तो ही वो सिमिलर होंगे, नहीं, अगर बराबर है तो कॉन्ग्रेंट। यहाँ पे कॉन्ग्रेंट की बात नहीं हो रही है, हम सिर्फ similarity पे बात कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने बोला था दो सर्कल हमेशा सिमिलर होंगे, दो स्क्वायर हमेशा सिमिलर होंगे, ठीक। उसी तरह मैं इसी सवाल पे आगे जा रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि अगर मैंने कोई भी दो Triangle बनाए, कोई भी दो Triangle बना दिए किसी भी टाइप के, ठीक है, तो पहला स्टेटमेंट वो दोनों Triangle हैं इसलिए वो हमेशा सिमिलर होंगे, पहला स्टेटमेंट करेक्ट। अगर हाँ तो आप लिखो first statement is correct, both triangles will always be similar, ठीक। Next second statement, both triangles can never be similar, ABC and XYZ can never be similar, comment. Third statement, both the triangles may be similar और मे not be similar, ठीक है। तो इन तीन ऑप्शंस में से कोई भी ऑप्शन जो आपको अच्छा लग रहा है वो हमें ज़रूर से ज़रूर कमेंट करिए, ठीक है। तो अब मैं समझता हूँ कि similarity क्या होता है, congruency क्या होता है, ठीक है, ये आप समझ गए होंगे अच्छे से। और मैं आपको एक बात, एक सवाल मैंने पूछा था कि ए ए ए की similarity होती है कि congruency होती है, मैं इसका जवाब भी आपको दे देता हूँ। सपोज कर लीजिए ये दो Triangles मैंने बनाए, एक Triangle ए बी सी, ठीक है, और दूसरा मैंने इसी के अंदर एक छोटा Triangle और बना दिया, आपको दिख रहा है अगर, तो पी बी क्यू, दो Triangles हैं A B C and P B Q. इस तरह से मैंने बनाया कि ये साइड इसके पैरेलल है, ठीक है, मतलब P Q is parallel to A C, P Q is parallel to A C. We have two triangles A B C and P B Q, ठीक है, एंड ये एंगल सेम है 90 डिग्री, ठीक है। अगर आपको क्लास नाइन्थ का लाइंस एंड एंगल्स चैप्टर याद है तो आप ये जानते होंगे कि अगर पैरेलल लाइंस हैं और ये एक इंटरसेप्ट कट करता है तो ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा इंटीरियर ऑल्टरनेट, उसी तरह ये एंगल इसके बराबर होगा इंटीरियर ऑल्टरनेट, ये एंगल इसके बराबर होगा एक्सटीरियर ऑल्टरनेट, एंड ये एंगल इसके बराबर होगा एक्सटीरियर ऑल्टरनेट, ठीक है। ये एंगल इसके बराबर होगा करस्पॉन्डिंग एंगल, ये एंगल इसके बराबर होगा करस्पॉन्डिंग, ये एंगल इसके बराबर होगा करस्पॉन्डिंग, ये एंगल इसके बराबर होगा करस्पॉन्डिंग, एंड ये एंगल एंड ये एंगल मिलके 180 डिग्री बनाएंगे लीनियर पेयर, डन। उसी तरह ये एंगल और इस एंगल, ये एंगल मिलके 180 बनाएंगे लीनियर पेयर, because ये एक स्ट्रेट लाइन पे फॉर्म होने वाले दो एंगल्स, डन। इतना मैंने रिवीजन आपको करवा दिया। तो इसी कंसेप्ट से आप देखो, अगर ये दो लाइंस पैरेलल होंगी, ये कॉमन इंटरसेप्ट है, तो ये एंगल और ये एंगल इक्वल होंगे करस्पॉन्डिंग एंगल से। उसी तरह ये एंगल इस एंगल के इक्वल होगा करस्पॉन्डिंग एंगल से, ठीक है। तो आप ये बोल सकते हो कि in both the triangles angle A is equal to angle P, angle B is equal to angle B, angle Q is <coughs> सॉरी ए बी सी में तो सी एंगल है, angle C is equal to angle Q, ठीक है। तो दोनों Triangles में तीनों एंगल्स बराबर हैं, ठीक है, इसके भी तीनों एंगल सेम है, इसके भी तीनों एंगल्स सेम है। और हम एक एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं, ज़रूरी नहीं है कि ऐसा हमेशा ही होगा, ये दोनों 30 डिग्री हैं और ये 60 डिग्री है, <coughs> मान लेते हैं, ये बस माना है, ठीक है। तो दोनों Triangles में तीनों एंगल्स इक्वल हो गए। तो अब आप मेरे को बताओ कि जब ये ए ए ए तीनों एंगल्स इक्वल हो गए तो ये दो triangles P Q, P B Q and A B C ये सिमिलर हुए कि कॉन्ग्रेंट हुए, ठीक है। तो ये सवाल है, तो मैं आपको बताता हूँ ये सिमिलर है, आप देख भी रहे हो कॉन्ग्रेंट नहीं हो सकते because they are not overlapping each other. आप देख रहे हो कि ये छोटा Triangle है एंड ये बड़ा Triangle है, they can not overlap each other, ठीक है। तो ये एक दूसरे को एकदम फोटोकॉपी नहीं है, एक दूसरे की मिरर इमेज नहीं है, बट ये एक दूसरे के जैसा दिखते हैं, ठीक है। तो देयरफॉर ए ए ए की similarity होती है triangle A B C is similar, ये similarity का सिंबल है, जैसे congruency का सिंबल ऐसे होता है, similarity का सिंबल ये होता है, ठीक है। A B C is similar to P B Q by A A A similarity, ठीक है। तो ए ए ए की क्या होती है, similarity होती है। आप ए ए की similarity भी बोल सकते हो, ठीक है। मतलब अगर दो एंगल भी इक्वल कर दिया आपने करस्पॉन्डिंग तो वो सिमिलर Triangle प्रूव हो जाते हैं, ठीक है। क्योंकि एंगल सम प्रॉपर्टी से अगर दो एंगल पता है तो तीसरा एंगल तो निकल ही जाएगा ना, और दो Triangle के दो एंगल इक्वल हो गए तो तीसरा एंगल ऑटोमेटिकली इक्वल हो ही जाएगा, ठीक है, एंगल सम प्रॉपर्टी से। Triangle के तीनों एंगल्स का सम कितना होता है, 180 डिग्री होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ से आपको पता चला कि ए ए ए की congruency नहीं होती है कभी, ठीक है। कभी आप इंटरव्यू में जाओ या कभी ऐसे कोई टीचर वाइवा ले रहा है आपका, तो ऐसे ही आपसे नॉलेज लेने के लिए आपसे पूछता है कि ए ए ए की similarity होती है कि congruency होती है, ठीक है। तो जल्दीबाजी में बच्चे बोलते हैं ए ए ए की congruency होती है, ठीक है। तो ए ए ए की similarity होती है, अगर दो Triangle है उनके तीनों एंगल्स बोला जाए कि सेम है, तो ये ज़रूरी नहीं है कि वो ओवरलैप करेंगे, ठीक है। कर भी सकते हैं, एक स्पेशल केस है, कर सकते हैं, ठीक है, अगर वो कॉन्ग्रेंट हुए, बट जनरली आप बोलोगे इन जनरल वो सिमिलर होंगे, बट कॉन्ग्रेंट हो भी सकते हैं, नहीं भी हो सकते हैं। डन। तो चलिए यहाँ तक हमारे हमने सारा सिर्फ कंसेप्ट पढ़ लिया। अब हम करते हैं कुछ क्वेश्चंस, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब ये जो मैं प्रैक्टिस क्वेश्चंस आपको करवा रहा हूँ, ये मैं आर डी शर्मा बुक से आपको करवा रहा हूँ, ठीक है। आप यहाँ से सीख लो कुछ कंसेप्ट्स, ठीक है। कोशिश करो कि आंसर्स अब आप खुद से दो, because जितना मैंने पढ़ा दिया उसमें से आपको अगर अच्छे समझ में आ गया तो सारे क्वेश्चंस के आंसर आप खुद से दे सकते हो, ठीक है। तो कोशिश करो कि सारे आंसर्स खुद से दो।
ठीक है, मैं उसको आंसर को वेरीफाई करवा दूंगा आपको, ठीक है। उसके बाद आप अपनी जो NCERT बुक है, NCERT बुक से प्रैक्टिस आपकी, आपके ऊपर है, ठीक है, उसको आपको खुद करना है, ठीक। तो मैं आर डी शर्मा बुक से आपको प्रैक्टिस करवाता हूँ, ठीक है। फिल इन द ब्लैंक्स है, पहला क्वेश्चन, ऑल सर्कल्स आर, दो ऑप्शंस, कॉन्ग्रुएंट की सिमिलर, ऑल सर्कल्स सिमिलर, ठीक है, दो सर्कल हमेशा सिमिलर होंगे, कॉन्ग्रुएंट तब ही होंगे जब उनका रेडियस सेम हो जाए, ठीक है। ऑल स्क्वायर्स आर, दो ऑप्शन, सिमिलर की congruent, similar, done. Next third, all dash triangles are similar, सारे dash triangles are similar. Options हैं आइसोसेलीस की इक्विलेटरल, दो आइसोसेलीस Triangle हमेशा सिमिलर होंगे या दो इक्विलेटरल Triangle हमेशा सिमिलर होंगे, ठीक है। आंसर इज दो इक्विलेटरल Triangle हमेशा सिमिलर होंगे। दो आइसोसेलीस Triangle हमेशा सिमिलर होंगे, ये गलत क्यों है? ये इसलिए गलत है बिकॉज आइसोसेलीस की डेफिनेशन होती है कि दो साइड्स इक्वल हो, मतलब ये साइड इसके इक्वल हो, बस। अगर मैंने बोला कि ये Triangle आइसोसेलीस Triangle है तो आप बोलोगे है, बिकॉज इस Triangle में भी ये साइड इसके बराबर है और इस Triangle में भी ये साइड इसके बराबर है, बट ये फिगर और ये फिगर आपस में सिमिलर दिख रही है, नहीं हो सकती बिकॉज इनके एंगल सेम नहीं है, ठीक है। इसलिए अगर दो Triangle आइसोसेलीस हैं तो ये कंपलसरी नहीं है कि वो सिमिलर हो जाएंगे, ठीक है, उनके एंगल सेम नहीं हो सकते, या हो भी सकते हैं बट ज़रूरी नहीं है, कंपल्शन नहीं है, ठीक है। बट अगर दो इक्विलेटरल Triangle बनाए, चाहे आप जो भी साइज के दो इक्विलेटरल Triangle बनाओ, छोटा या बड़ा, उनके एंगल 60 डिग्री, 60 डिग्री, 60 डिग्री होना कंपलसरी है, ठीक है। ये तीनों एंगल 60 होंगे और इसलिए दो इक्विलेटरल Triangle हमेशा सिमिलर होंगे, ठीक है। बट, अ, दो आइसोसेलीस Triangle हमेशा सिमिलर नहीं हो सकते, ठीक है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, टू Triangles आर सिमिलर बोल दिया उसने, ये स्टेटमेंट दे दिया, ठीक है। दो Triangle सिमिलर हैं इफ देयर करस्पॉन्डिंग साइड्स, अगर उनकी करस्पॉन्डिंग साइड्स कैसी होनी चाहिए, प्रोपोर्शनल की इक्वल। दो Triangle सिमिलर हैं उसने बोला, ठीक है, दो Triangle सिमिलर हैं, उसकी करस्पॉन्डिंग साइड्स कैसी होनी चाहिए, प्रोपोर्शनल होनी चाहिए। प्रोपोर्शनल मतलब सेम रेशियो में होनी चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर ये 2 2 2 का Triangle है और ये 1 1 1 का Triangle है, तो अगर देखो इसके करस्पॉन्डिंग ये साइड है, इसके करस्पॉन्डिंग ये साइड है और इसके करस्पॉन्डिंग ये साइड है, बॉटम की साइड बॉटम, ठीक है, लेफ्ट साइड की साइड लेफ्ट साइड की साइड, राइट साइड की राइट साइड की करस्पॉन्डिंग मतलब अगर मेरा राइट हैंड तो आपका भी राइट हैंड, मेरा लेफ्ट हैंड आपका भी लेफ्ट हैंड, तो ये करस्पॉन्डिंग हो गया, ठीक है, मेरा सर तो आपका भी सर, ठीक है, तो ये करस्पॉन्डिंग हो गया, ठीक है। तो करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होनी चाहिए, प्रोपोर्शनल। प्रोपोर्शनल मतलब सेम रेशियो में होनी चाहिए। जैसे वन इज टू टू का ratio, one is to two का ratio, one is to two का रेशियो, डन। तो ऐसे फिगर्स को बोलते हैं आप सिमिलर फिगर्स। सिमिलर फिगर्स क्योंकि उनका साइज मैटर करता है, एक बड़ा फिगर एक छोटा फिगर, तो लेकिन करस्पॉन्डिंग साइड्स जो होती है वो प्रोपोर्शनल होती है, मतलब सेम रेशियो में होती है, ठीक है। जैसे वन सेंटीमीटर का स्क्वायर और थ्री सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है, तो उसकी सारी साइड्स वन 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 वन, इसकी थ्री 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 थ्री, तो हर साइड का आप रेशियो देखो, हर करस्पॉन्डिंग साइड का रेशियो देखो तो वन इज टू थ्री ही आएगा, ठीक है। तो साइड्स मस्ट बी प्रोपोर्शनल, अगर इक्वल हो गई तो क्या होगा, तो वो कॉन्ग्रेंट हो जाएगा, ठीक है। और कॉन्ग्रेंट अगर है तो सिमिलर होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है। बट एक्सक्लूसिवली अगर वो सिमिलर शब्द पे जोर दे रहा है तो मतलब आपको प्रोपोर्शनल लिखना है, ठीक है। That ratio must be same, ठीक, बस इतना आपको याद रखना है। तो चलिए next question, two polygons. Polygons मतलब होता है जैसे अगर सिंगल साइड का फिगर कोई होगा उसको स्ट्रेट लाइन बोलते हो, दो साइड का कोई क्लोज फिगर होता नहीं है, मिनिमम क्लोज फिगर होता है तीन साइड का जो कि आपको Triangle कहलाते हो, ठीक है। चार साइड का क्वाड्रिलेटरल, पांच साइड का पेंटागन, छह साइड का हेक्सागन, ठीक है। तो उसी तरह से अगर आप जानते हो फिर हेप्टागन, फिर ऑक्टागन, फिर नॉनागन, फिर डेकागन, ठीक है, फिर ट्वेल्थ को बोलते हैं डोडेकागन, ठीक है, और उसके ऊपर के फिगर्स का नाम क्या है आप नहीं जानते तो आप एक जनरल बोल देते हो पॉलीगन। पॉलीगन मतलब बहुत सारी साइड्स का बना हुआ क्लोज फिगर, ठीक है। It includes all the figures, ठीक। <coughs> Two polygons of the same number of sides, दो पॉलीगन है सेम नंबर ऑफ साइड्स हैं और बोल रहा है कि सिमिलर है, ठीक, सिमिलर है तो समझ गए एक छोटा होगा और एक बड़ा होगा। If their corresponding angles are and their corresponding sides are dash, दो फिगर्स हैं, दो पॉलीगन्स हैं, वो सिमिलर कब होंगे, जब उनके करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होंगे, करस्पॉन्डिंग साइड्स क्या होंगे। तो आप बताओ करस्पॉन्डिंग एंगल्स क्या होने चाहिए, इक्वल। एंगल्स में कोई रेशियो नहीं, एंगल्स हमेशा इक्वल होना चाहिए, 60 डिग्री 60 डिग्री, ठीक, 60 degree 60 60 60, angles must be equal and sides must be proportional, ठीक। तभी आप बोलोगे कि वो दो फिगर्स हैं सिमिलर, ठीक। और कॉन्ग्रेंट, हर एक एंगल, हर एक साइड, हर एक चीज इक्वल होनी चाहिए, तब आप बोलोगे वो कॉन्ग्रेंट है। सिमिलर, हर एक चीज प्रोपोर्शनल, मतलब साइड्स प्रोपोर्शनल, सारी dimensions, lengths proportional and angles equal, ठीक, तब वो होगी कॉन्ग्रेंट, सॉरी सिमिलर, ठीक है। नेक्स्ट, कुछ ट्रू फॉल्स हैं, आप फटाफट जल्दी जल्दी जवाब देना, ठीक है। Any two similar figures are congruent, कोई भी दो सिमिलर फिगर हमेशा कॉन्ग्रेंट होंगी, सही गलत, दिस इज रॉन्ग, फॉल्स, ठीक है। Any two congruent figures are similar but any two similar figures may not be congruent, done. तो next question, any two congruent figures are similar, true. Third question, two polygons are similar, दो पॉलीगन हैं वो सिमिलर हैं if their corresponding sides are proportional, अगर उनकी करस्पॉन्डिंग साइड्स प्रोपोर्शनल है, सही है कि गलत है, it is correct. Fourth question, two polygons are similar, दो पॉलीगन सिमिलर हैं if their corresponding angles are proportional, सही है कि गलत, गलत, because angles must be equal, sides must be proportional.
टू ट्रायंगल्स आर सिमिलर, दो ट्रायंगल सिमिलर हैं if their corresponding sides are proportional, सही है, करस्पॉन्डिंग साइड्स प्रोपोर्शनल हैं तो वो सिमिलर होंगी, हमेशा होंगी, ठीक है, तो इसलिए ये सही है। Next, two triangles are similar if their corresponding angles are equal, सही बात है, बिल्कुल सही बात है, ठीक है। एंगल्स हमेशा इक्वल होने चाहिए और साइड्स प्रोपोर्शनल होती हैं, तभी वो दोनों फिगर्स, वो चाहे कोई भी फिगर हो, वो हमेशा सिमिलर कहलाती हैं, ठीक है। और अगर उनकी हर एक डायमेंशन, साइड, लेंथ, हर एक चीज़ बराबर हो गई तो आप उनको कॉन्ग्रुएंट बोलते हो, ठीक है। तो इस लेक्चर में, हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर में आपने similarity और congruency में फ़र्क समझा, similarity होता क्या है आपने ये समझा, और अब आप बेसिक बेसिक जो सवाल हैं, ठीक है, अब आप उनको कर सकते हो, ठीक है। आपने ये जाना कि similarity होता क्या है, और इस चैप्टर में आपने ये भी जाना प्रीवियस ईयर पेपर्स का एनालिसिस करके कि इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या वाले हैं आगे, ठीक है। तो चलिए इस लेक्चर में बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम। आपको ये लेक्चर कैसा लगा आप हमें ज़रूर बताइएगा, ठीक है। और जिन बच्चों, जिन बच्चे ने हमसे रिक्वेस्ट करी थी कि हम ये Triangle चैप्टर पढ़ाएं, तो आपको कैसा लगा कि हम ये चैप्टर इस अप्रोच से स्टार्ट कर रहे हैं इंक्लूडिंग प्रीवियस ईयर पेपर्स, आप हमें ज़रूर बताना, ठीक है। तो आगे आने वाली क्लासेस में हम प्रीवियस ईयर पेपर्स ज़रूर इंक्लूड करेंगे। आपका कोई भी डाउट, कोई भी कमेंट, कोई भी सजेशन अगर आप हो तो आप हमें कमेंट कर सकते हो। आप हमें पर्सनली कुछ बात बोलना चाहते हो तो आप हमें ईमेल कर सकते हो। हमारी ईमेल आईडी है easeitclasses@gmail.com। तो इस लेक्चर में बस इतना ही। Thank you very much, have a very nice day.